मित्रों, economy करंट अफेयर्स में पिछले कुछ दिनों से चल रहा है कि ये paytm को NPCI से एक Third Party Application Provider यानी TPAP का license चाहिए और ये जितने करंट अफेयर्स पीडीएफ न्यूज़पेपर वाले हैं दिन भर इतना लिखते रहते हैं कि एज if कि ज़िंदगी में माँ बाप, भाई बहन, पति पत्नी, हवा पानी, खुराक कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ है और वो है TPAP। और UPSC prelim में जो हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं तो सारे के सारे हंड्रेड क्वेश्चन बस इस TPAP में से ही आने और बस आपको पूरा दिन इसी को लेके बैठे रहना है, इसी में शहीद हो जाना है। और लास्ट जो आपकी घर पे आए तो वो कफन में लिपटी होनी चाहिए और उस पर भी इधर लिखना होना चाहिए TPAP। तो मैं इससे सहमत नहीं हूँ। पाँच मिनट का मुद्दा है, पाँच लाइन का मुद्दा है, पढ़ के अभी ख़त्म करते हैं। ओके, देखिए UPI तो आप सब जानते हैं, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस की। चाचा ने दुकान से सामान खरीदा, स्कैन करके पे किया, बराबर। तो उनकी बैंक मान लीजिए एसबीआई हो और दुकानदार है उसकी बैंक हो एक्सिस, और ट्रांजैक्शन कंप्लीट होता है। मोबाइल फ़ोन के अंदर ऐसी जो पेमेंट ऐप्स बनाई जाती है उसके पीछे यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस नाम की टेक्नोलॉजी है जो national payment corporation of India यानी NPCI ने बनाई है। अब इस ऐप को बनाने के लिए या उसका ये जो UPI टेक्नोलॉजी है वो यूज़ करने के लिए बैंकर्स को कोई अलग से NPCI का license लेना नहीं पड़ता। लेकिन मान लीजिए कोई थर्ड पार्टी डेवलपर्स ऐप बना दे कि जैसे Google Pay ने ऐप बनाया हो जिसकी मदद से चाचा ने एसबीआई से कनेक्ट करके इधर पैसा ट्रांसफ़र किया और सामने दुकानदार था उसका PhonePe ऐप था जो एक्सिस बैंक में कनेक्ट होके उसका पैसा उधर भेज रहा है, मान लीजिए ऐसा कुछ बनाया हो। तो हालांकि बैंकर्स को तो इस वास्ते अलग से license लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये जो भी Non-banks हैं Google Pay, PhonePe वगैरह, इन ऐप डेवलपर्स को license लेना पड़ेगा। किससे? NPCI से। अब समझो यहाँ license का मतलब क्या है। मान लीजिए ग्राफिक डिज़ाइनर है जिसको फोटोशॉप नाम का सॉफ्टवेयर यूज़ करना है, तो उसने ये अडोब या अडोबी कंपनी से license लेना पड़ेगा जिसका जो भी दो हज़ार तीन सौ पर मंथ देना पड़े। तो ये होता है सॉफ्टवेयर license. उसी प्रकार किसी और की टेक्नोलॉजी आपको यूज़ करनी है अपने ऐप के अंदर, अपनी सिस्टम के अंदर, तो आपको license लेना पड़ता है। हाँ, तो याद रखना ये जो Non-banks हैं जो NPCI की UPI टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करना चाहते हैं, चाहे Google Pay, Amazon Pay, PhonePe, WhatsApp pay, तो इन लोगों ने NPCI से TPAP नामक license यानी third party application provider licence लेना पड़ता है। इसके साथ कुछ टर्म्स एंड कंडीशन जुड़ी हुई है। फॉर एग्जांपल, <clears throat> आप गूगल में अकाउंट रजिस्टर करते हैं, आपको करीब फिफ्टीन जी बी का डेटा आप उसमें स्टोर कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी लिमिट्स होती है कि अगर मैं गूगल ड्राइव के अंदर एक फाइल स्टोर करता हूँ और फिर आपके साथ शेयर करूँ, करो इसे डाउनलोड, और फिर दिन में ही एक लाख दो लाख लोग उसको डाउनलोड करें तो गूगल के गूगल ड्राइव के सर्वर पे बहुत प्रेशर आ जाएगा, तो उसको बैन कर देगा, ब्लॉक कर देगा कि सर्वर लिमिट ओवर रीच्ड। तो उसी तरह यहाँ पर होता है कि ये जो एक एक Third Party Application Provider है वो कितना वॉल्यूम या कोटा या कितने डेली ट्रांजैक्शन करा सकता है यूपीए में, UPI में, उस पर NPCI कुछ सीमाएं बांधता है कि मान लीजिए व्हाट्सएप पे जितना भी डेली ट्रांजैक्शन होता है UPI का, मान लीजिए उसका थर्टी परसेंट से ज़्यादा उससे नहीं आना चाहिए, वरना ये लोग उसको ब्लॉक कर देंगे।
तो ऐसे लिमिट्स भी होते हैं, वो भी कुछ कुछ बार करंट अफेयर्स में आता है, लेकिन इतनी बारीक चीज़ें अपनी एग्जाम के लिए काम की नहीं, तो उसका कभी स्ट्रेस नहीं लेना है। खैर, अब जो मेन चीज़ आती है फिर ये T P I, T P A P है और उन्होंने एक partner bank भी ढूंढना होगा। ये बात ऐसी है कि लोग सीधा अगर NPCI के पास जाएंगे कि हमें UPI की सब एक्सेस दे दो हमारे ऐप के साथ, तो NPCI मना कर देगा तुम एक बैंक भी लेके आओ, एक आध partner bank. ज़्यादातर ये जो भी Google Pay, Amazon Pay वगैरह, इन लोगों ने एक्सिस को अपना partner bank बनाया। मतलब वो बात ऐसी है कि ये लोग एक्सिस से जुड़ेंगे और एक्सिस फिर NPCI से जुड़ेगा और पूरा ट्रांजैक्शन होगा। मतलब ऐसे हर थर्ड पार्टी ने ये मेरा बड़ी है, ये मेरा साथी है, ये मेरा जामीनदार है, ऐसा एक आध उन्होंने बैंक भी ढूंढ के लाना होगा। अब बात करते हैं paytm को क्या तकलीफ है। देखिए, paytm एक तो मनी ट्रांसफ़र का ऐप भी है और साथ ही साथ paytm के पास बैंक का भी license है, Paytm payment bank का। तो अब तक इनके मज़े थे कि इनको अलग से कोई partner bank ढूंढना नहीं पड़ता था। तो मान लीजिए ये paytm होता और वो NPCI के ऑफिस में जाता कि भाई मुझे आप ये Fastag, UPI ये सब की एक्सेस दे दो, तो यस मोस्ट वेलकम सर, क्योंकि आप तो payment bank है, हाँ तो आप सीधा ही आ जाओ, आपको अलग से कोई license लेने की ज़रूरत नहीं है हमसे। लेकिन फिर paytm में RBI ने पाया कि कुछ kyc fraudd हो रहा है। केवाईसी मतलब नो योर कस्टमर. हर एक बैंक में जो खाता खोला जाता है उसके पीछे address proof, PAN card, Aadhaar card, कुछ जो डिटेल्स देनी पड़े। पता चला ये paytm के अंदर जितने भी ये मोबाइल वॉलेट्स वगैरह बनाए जा रहे हैं, same to same PAN card use करके बहुत सारे लोगों के ऐसे अकाउंट खोल दिए जाते हैं। तो मतलब पहला मान लीजिए गरीब आदमी जेन्युइन हो जिसके पान कार्ड से ये पहला खाता खुला, फिर ऐसे लोग जो सब बदमाश थे जो अपना ब्लैक मनी छुपाना चाहते थे, इनकम सोर्सेज छुपाना चाहते थे और वो अपना सब पेमेंट रिसीव करने के लिए फर्जी खाते खोलना चाहते थे, तो उनको भी इसी का पान कार्ड नंबर किसी तरह मिसयूज़ करके उसके भी खाते खोले जा रहे थे। तो RBI ने इस पर ऐतराज़ जताया, क्योंकि स्वाभाविक आप कई बार न्यूज़ में देखते होंगे कि आदमी को 12 करोड़ का आईटी नोटिस मिला, जबकि उसका कहना है मेरा पान कार्ड नंबर किसी ने मिसयूज़ किया है। एक डेली वेजर दहाड़ी करने वाले को 221 करोड़ का आईटी नोटिस आया, जबकि उसको पता ही नहीं था कि ऐसा कुछ है मेरे पास पैसा। तो RBI ने सख्ती की और सिंघम की तरह स्ट्रीट लाइट का वो हथौड़ा मार दिया। तो Paytm payment bank के वांदे हो गए कि नए डिपॉजिट नहीं ले सकता, नए ये सब वॉलेट नहीं खोल सकता, नया आ, कोई Fastag का पैसा नहीं ले सकता। तो इसी के चलते अब आप समझो ये जो paytm ऐप है वो वापस जाता है NPCI के पास कि भाई मेरे वांदे हो गए हैं, मेरा बैंक license तो मुश्किल में आ गया है और मुझे अभी भी चाहिए कि अपनी जो मोबाइल पेमेंट वाली ऐप है वो आपके UPI से कनेक्ट करती रहे और मनी ट्रांसफ़र होता रहे। तो अब NPCI एकदम वो गॉडफादर वाले मूड में आ गया है कि देखो अब तो तुम्हें मुझसे अलग से एक TPAP license लेना होगा और दूसरा कि तुमने एक नया partner bank ढूंढना होगा, क्योंकि तुम्हारा खुद का तो जो Paytm payment bank है उसके तो license के वांदे चल रहे हैं, RBI ने सब रिस्ट्रिक्शन डाले।
तो तुम ढूंढ के लाओ। इसलिए अब शायद ये होगा कि ये जो paytm है वो एक्सिस बैंक और दूसरे बैंकों के साथ नेगोशिएशन कर रहे हैं कि प्लीज़ आप लोग मेरे partner bank बन जाओ और फिर हम लोग सीधा कनेक्ट करेंगे ये सब NPCI के साथ, और मुझे NPCI third party application provider का license दे देगा। कुल मिलाकर पूरी कहानी आप ये स्लाइड पॉज करके देखो, आपको समझ में आ जाएगी। एक सिंपल सा हम लोग एमसीक्यू भी ट्राई करते हैं। वीडियो को आप पॉज करें, तीन स्टेटमेंट दिए हैं और उसमें से कितने सही हैं आपको ढूंढने। Pause the video and think about this. Okay, हाँ तो क्या पूछा है, how many of the following statements are correct, बराबर। पहला क्या बोलता है कि TPAP license ट्राई से लेना है। भाई ट्राई तो टेलीकॉम रेगुलेशन का काम करता नहीं, ये तो UPI का और डिजिटल पेमेंट के वास्ते चाहिए और ये NPCI से लेना है, तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा कहता है this license required for VoIP technology, voice over internet protocol, तो उसके वास्ते नहीं भाई, ये तो UPI और दूसरी पेमेंट टेक्नोलॉजी एक्सेस करने के लिए चाहिए। तीसरा वाक्य सही है कि व्हाट्सएप इंडिया के पास ये license है क्योंकि उसको whatsapp pay वाला सब करना था, तो इसलिए how many of the following statement correct, तो जवाब है only one of this statements are correct. खैर ये तो एक छोटी सी अपडेट हुई, पूरे साल में बहुत सारे economy के अपडेट्स हुए, उसको स्ट्रक्चर्ड तरीके से मैं पढ़ा रहा हूँ, हर साल पढ़ाता हूँ। पिछले साल विन ट्वेंटी थ्री सीरीज थी, इस साल है विन ट्वेंटी फोर सीरीज। इसका पहला लेक्चर पिछले मंगलवार को बीस तारीख को मैं ले चुका हूँ, उसका भी पूरा लेक्चर और हैंडआउट आप डाउनलोड कर सकते हैं, करीब डेढ़ घंटे की वो भी क्लास हुई थी। और इस मंगलवार मतलब कल वापस से मंगलवार को सत्ताईस तारीख को वापस से लेक्चर है रात को नौ बजे, जहाँ पर हम आगे monetary policy, C R R, repo rate वगैरह में पूरे साल क्या बदलाव आए, banking सेक्टर में ये paytm और ऐसे और कौन कौन से बर्निंग इश्यूज चल रहे हैं वो सब हम समझेंगे हैंडआउट के साथ, जो आपको रिवीजन में मदद करे। और ये सब कुछ फ्री है, link is in the description. हाँ तो ये चल रहा है। बाकी तो ये खासकर मेरे पुराने स्टूडेंट्स को फ्री अपडेट देने के लिए मेरी हर साल विन ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर सीरीज़ आती है। जो नए स्टूडेंट्स जुड़ना चाहते हैं उनके लिए भी मेरा नया कोर्स पिछले गुरुवार से शुरू हो गया, बाईस तारीख से। अभी तक कुछ चार ही लेक्चर हुए हैं, it is not too late to join. और उसमें भी complete economy course for prelims, theory, current affairs, contemporary issue सब कुछ पढ़ेंगे। लाइव क्लासेस रात को नौ बजे होते हैं, power point, rapid revision, hand out, doubt resolution, weekly test सब कुछ होता है। और ये अनअकैडमी के अंदर मैं गुरु शुक्र शनि रवि रात को ये क्लास होगी। Working professional, college student, home maker सब कोई ज्वाइन कर सकता है लाइव। फिर भी मिस हो गया रिकॉर्डेड सेशन आप देख सकते हो। और नेक्स्ट वीक बुधवार को उसकी टेस्ट ऐसी है, पूरी साइकिल चलती है और हम कोर्स कंप्लीट करते हैं। और Unacademy similar to Netflix कि आप एक सब्सक्रिप्शन लेते हैं ना सिर्फ economy बल्कि हिस्ट्री बल्कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट सारे के सारे सब्जेक्ट के टॉप एजुकेटर से आप ऑनलाइन पढ़ाई कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको मिलती है प्रीलिम की टेस्ट सीरीज़, सी सेट की भी पूरा लेक्चर सीरीज़ नए ट्रेंड के हिसाब से। और ये भी for the four months starting for fifteen thousand something onwards using the discount code mrunal dot O R G. Long duration subscription भी होते हैं अगर आप दो हज़ार पच्चीस छब्बीस वगैरह के लिए टारगेट कर रहे हैं, उसके भी सब Link is in the description. और उसमें भी अभी चला है अभ्यर्थी से अधिकारी तक। वो ऐसी बात है कि आप प्रीलिम का सब कोर्स करो, अगर आप प्रीलिम पास करते हो तो आपको मेंस की पूरी ट्रेनिंग फ्री में मिलेगी, मेंस पास करो तो इंटरव्यू की पूरी ट्रेनिंग फ्री में मिलेगी, वगैरह वगैरह। तो इसका भी आप फ़ायदा लीजिए और लेट्स क्रैक इट।